नमस्कार साथियों, मैं PradeepJain Rise Academy के यूट्यूब चैनल पर आपका welcome करता हूं। और आज हम लोग देखेंगे पटवारी या वनरक्षक या जेल प्रहरी में किस तरह के क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाएंगे आर्टिकल से संबंधित। इसके साथ साथ मैं कुछ बेसिक क्वेश्चंस भी आपको डिस्कस कराऊंगा और बेसिक कॉन्सेप्ट भी बताऊंगा। हमारे पास जो आज सीरीज है वो पिछले सालों में पूछे गए क्वेश्चंस हैं। देखिए सबसे पहले आर्टिकल, तो आर्टिकल में हम देखेंगे जैसे क्वेश्चन है my brother is businessman, he doesn't care about, but when I was injured he woke up and looked after me carefully. अब इसमें भरना है, आर्टिकल भरना है, इसमें ए भरें, एन भरें या दा भरें। ए को क्या कहते हैं, एन को क्या कहते हैं या दा को कौन सा आर्टिकल कहते हैं, ये थोड़ा सा हम लोग एक स्लाइड के माध्यम से डिस्कस करेंगे, क्योंकि आर्टिकल जो होता है वो noun की पहचान कराता है और noun की पहचान दो तरह से की जाती है। एक को बोलते हैं डेफिनिट आर्टिकल, अगर हम डेफिनिट noun के आगे लगाते हैं जिसको सब जानते हैं तो उसे हम बोलते हैं डेफिनिट आर्टिकल the, और जो अननोन होता है उसे कहते हैं इंडेफिनिट आर्टिकल ए और एन। देखिए ध्यान से सभी, तो इस इस क्वेश्चन को करने से पहले हम कुछ बेसिक डिस्कस करते हैं। देखिए सबसे पहले ए और एन क्या होता है। ए और एन का मीनिंग होता है वन। इसका मतलब जब इसका मीनिंग वन होता है तो यह किसी एक को ही बताता है और यह वन का बीकर फॉर्म भी होता है। इसका यूज तब किया जाता है जब किसी noun के बारे में स्पीकर या लिसनर में से किसी एक को पता हो या दोनों में से किसी को नहीं पता हो। ये बेसिक जानकारी है, इसलिए इसे इंडेफिनिट आर्टिकल कहा जाता है। ए एन का यूज ऐसे noun के पहले किया जाता है जो सिंगुलर काउंटेबल होता है, मतलब जिसको हम गिन सकते हैं, जो सिंगुलर होता है उसी के पहले हम इसका यूज करते हैं। पीसीएन या यूसीएन के पहले ए एन का यूज नहीं करते। बोले क्या होता है, पीसीएन का मतलब होता है प्लूरल काउंटेबल noun और यूसीएन का मतलब होता है अनकाउंटेबल noun. जैसे दूध है, चावल है, शक्कर है, इनके पहले हम लोग ए एन का प्रयोग नहीं कर सकते। या किताबें हैं, स्टूडेंट्स हैं, बॉयज़ हैं, गर्ल्स हैं, इनके आगे भी हम ए एन का प्रयोग नहीं कर सकते। उसके लिए सिंगुलर काउंटेबल noun का होना जरूरी है अगर हम ए एन लगाना चाहते हैं, और ए एन को कहते हैं इंडेफिनिट आर्टिकल। देखिए नेक्स्ट वन देखें, ए एन। ए एन का मीनिंग जो होता है वो वन ऑफ मैनी भी होता है, बहुतों में से एक। ए एन का मीनिंग ऑल भी होता है, एनी भी होता है, ईच और एवरी भी होता है। ये हम क्वेश्चंस के माध्यम से डिस्कस करेंगे। ए एन का प्रयोग हम तब करते हैं जब कोई noun होता है, ऐसे नहीं करते हैं। अगर noun नहीं है तो ए एन का प्रयोग हम नहीं कर सकते। तो अगर adjective दिया है तो ए एन का प्रयोग हम कर सकते हैं, लेकिन शर्त है कि उसमें noun होना चाहिए। अगर noun नहीं है तो हम इसका यूज नहीं कर सकते हैं, noun के लिए ही इसका यूज किया जाता है।
देखिए noun नहीं है तो आप ए एन का यूज नहीं कर सकते, noun नहीं है तो नहीं कर सकते। तो इसका मतलब adverb हो, adjective हो, adjective हो और noun हो। और वह noun भी कैसा होना चाहिए, मैं वापस से रिकॉल करूंगा, एस सी एन होना चाहिए, सिंगुलर काउंटेबल noun, तो ही हम आर्टिकल ए और एन का यूज कर सकते हैं। आपका क्वेश्चन आता है दा का यूज कहाँ करेंगे? दा का प्रयोग हम तभी करेंगे जब noun जो है वो डेफिनेट हो, मतलब जिसके बारे में हमें पता हो। ठीक, थोड़ा सा दा से रिलेटेड क्वेश्चन हम डिस्कस करते हैं। देखिए द, इसका यूज हम तब करते हैं जब स्पीकर और लिसनर दोनों noun के बारे में जानते हो, या फिर इसका कोई शाब्दिक अर्थ नहीं होता, दिस इज बेसिक, या दिस दैट दीज दोज का बीकर फॉर्म भी होता है। इसीलिए दा का प्रयोग, माई का प्रयोग और दिस का प्रयोग कभी भी साथ में नहीं किया जाता है। दा को दी पढ़ा जाता है जब इसका यूज ऐसे noun से के पहले करते हैं जो वॉवेल से स्टार्ट होता है। वॉवेल जानते हैं आप लोग, पांच होते हैं, ए ई आई ओ यू, पांच स्वर होते हैं। ठीक, नेक्स्ट देखिए दा का ही कॉन्सेप्ट है। दा, इसका यूज किसी भी noun के पहले किया जा सकता है, मतलब किसी भी noun के पहले, ऐसा कोई पैरामीटर नहीं है जैसे हम लोगों ने उसमें डिस्कस किया था कि ए और एन का प्रयोग सिंगुलर काउंटेबल noun के पहले करेंगे, लेकिन दा के लिए ऐसा कोई रूल नहीं है। हम इसका यूज अनकाउंटेबल के पहले भी कर सकते हैं, प्लूरल काउंटेबल के पहले भी कर सकते हैं, सिंगुलर काउंटेबल के पहले भी कर सकते हैं। बस शर्त है कि वह निश्चित होना चाहिए या फिर वो ऐसी चीजों को बताए जो डेफिनेट हो। दा का यूज तब करते हैं जब कोई वस्तु दुनिया में यूनिक होती है, जैसे द सन, द मून, या कोई चीज, जैसे मान लीजिए द गंगा, नदी का नाम है द गंगा रिवर, दुनिया में यूनिक होती है, या किसी वस्तु का रेफरेंस दिया जाता है या जिसके बारे में सभी जानते हैं तो हम दा का प्रयोग करते हैं। जैसे मैंने कहा मेरे पास एक पेन है और पेन प्लास्टिक का बना हुआ है, आई हैव अ पेन और the pen is made of plastic, तो हम दूसरी बार जब रेफरेंस आएगा तो दा का यूज करेंगे। अच्छा, कई बार ऐसा होता है कि जरूरी नहीं है कि पहली बार ए और एन लगाना हो, नहीं लगाते। जैसे मान लीजिए मैंने कहा उसके पास मनी है, ही हैज मनी। अब दूसरी बार बोलना है मुझे, मनी उसके लिए बहुत महत्वपूर्ण है, the money is very useful for him, तो हमने मनी के पहले भी द लगा दिया, मतलब अनकाउंटेबल noun है फिर भी हमने द का यूज कर दिया। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं हम लोग क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, my brother is businessman, he doesn't care about me but when I was injured he woke up and looked after me carefully. Discuss तो बहुत कुछ कर सकते हैं इसमें, लेकिन चूंकि हमें सिर्फ आर्टिकल की बात है तो अब बताइए इसमें ए भरेंगे कि एन आएगा कि द आएगा या इसमें नो आर्टिकल आएगा।
Businessman, my brother is businessman, क्योंकि हम डायरेक्ट दा का यूज कर नहीं सकते हैं, है ना, तो इसका सही आंसर आएगा my brother is a businessman. इसमें भरेंगे आप ए का यूज करेंगे, my brother is a businessman, he doesn't care about me. इसका आंसर होगा ए, क्योंकि इसका जो पहला लेटर है वो कॉन्सोनेंट से स्टार्ट हो रहा है और अगर यही पहला लेटर वॉवेल से स्टार्ट होता तो हम एन का यूज करते। ठीक है, तो इसका आंसर आएगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दूसरा question, Supreme Court is head of all courts. Supreme Court के आगे हम दा का यूज करेंगे क्योंकि दुनिया में या इंडिया में कोई भी चीज़ यूनिक होती है, एक होती है, तो हम आर्टिकल दा का यूज करते हैं। तो पहले में आएगा the Supreme Court is, of लगा हुआ है जो कि ऑलमोस्ट डेफिनेट थिंग्स को ही बताता है, is the head of all the courts. इसमें हम तीनों बार आर्टिकल दा का यूज करेंगे, तो दूसरे का आंसर है first, definite all the courts. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, थर्ड क्वेश्चन, मून। जैसा कि हमें पता है जितने भी प्लानेट होते हैं, सब प्लानेट होते हैं या फिर डायरेक्शंस बताते हैं, उनके आगे हम आर्टिकल का प्रयोग करते हैं। जैसे द सन है, द मून है। Although we know very well, हमें पता है कि मून एक सब प्लानेट होता है, लेकिन प्लानेट और सब प्लानेट या फिर जो ज्योग्राफिकल थिंग्स हैं उनके आगे हम आर्टिकल दा का यूज करते हैं। लेकिन स्टार तो बहुत सारे हैं, अगर हम किसी पर्टिकुलर स्टार की बात करते तो उसमें आर्टिकल दा का हम यूज करते। तो इसका आंसर होगा the moon is not a star, the moon is not a star. तो दा और ए, इसमें भरेंगे हम दा और इसमें आएगा a, the moon is not a star. Next one देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है every work which is done in hurry is not well done. हर काम जो जल्दी में किया जाता है वो अच्छा नहीं होता है। कौन सा आर्टिकल भरेंगे? Every work which is not well, a and the या नन या कुछ भी नहीं आएगा। नन का मतलब कुछ भी नहीं। सोचिए, कुछ फ्रेज होते हैं जिनके पहले आर्टिकल पहले से डिसाइड होता है। जैसे हम बोलते हैं make a noise, make a noise, tell a lie, tell a lie, tell, tell a lie, या फिर हम तो इन अ हरी, इसका सही होगा इन अ हरी। जैसे लिखते हैं he lives at a stone's throw, at a, at a स्टोन्स थ्रो, इसका मतलब होता है वेरी नियर, बहुत ही पास में रहता है वो, ज़्यादा दूर नहीं उसका घर, बहुत ही पास में। तो इसमें आर्टिकल क्या आएगा? ए का यूज करेंगे। इसी तरह से इसमें आएगा इन अ हरी। तो इसका आंसर होगा फर्स्ट का, इसका फोर्थ का ए आंसर होगा। Every work which is done in a hurry is not well done. Next देखिए पांचवा question, first two chapters of this book are very interesting. ये देखिए adjective से रिलेटेड है और इसमें जो आर्टिकल है वो ऑर्डिनल नंबर होता है, ऑर्डिनल, और एक होता है कार्डिनल। कार्डिनल, कार्ड ऑर्डिनल का मतलब होता है फर्स्ट, ऑर्डिनल का मतलब होता है फर्स्ट, सेकंड या थर्ड को बताता है ऑर्डिनल। जैसे मैंने लिखा, लिखा फर्स्ट, सेकंड, वन, टू, तो ये होते हैं ऑर्डिनल नंबर। इनके पहले हमेशा हम दा का यूज करते हैं। ऑर्डिनल नंबर के पहले आर्टिकल दा का यूज किया जाता है। The first two chapters, the last three questions, the two, the two first नहीं होगा, द फर्स्ट टू होगा। तो याद रखना है आपको कि जो ऑर्डिनल नंबर होते हैं उनके साथ हमेशा, ऑर्डिनल नंबर के साथ हमेशा हम दा का यूज करते हैं। ऑर्डिनल नंबर के साथ किसका यूज करेंगे? दा का यूज किया जाता है। किसके पहले करते हैं? ऑर्डिनल नंबर के पहले हम दा का यूज करते हैं। किसके साथ? ऑर्डिनल नंबर के पहले। The first, the first two students, ये होगा सही, ना कि द टू फर्स्ट, ये गलत हो जाएगा। स्टूडेंट्स, दिस इज रॉन्ग, ये गलत है, ये सही है। तो ठीक, इसके आगे क्या लगेगा? आर्टिकल दा का यूज करेंगे, द फर्स्ट टू। क्लियर हो गया। Next, Mumbai is costly place. देखिए वेरी जो है वो इंग्लिश में adverb है, कॉस्टली जो है वो adjective है, और प्लेस जो है वो noun है। बताइए adverb कौन है? वेरी। कॉस्टली क्या है? adjective. और प्लेस क्या है? noun. और noun भी कैसा है? सिंगुलर काउंटेबल noun बोल सकते हैं आप इसको, इसको हम गिन सकते हैं, सिंगुलर काउंटेबल noun. इसके आगे आएगा article a. Mumbai is a very costly place, a लगाएंगे। Mumbai is a very costly place to live in. It is one of most thriving business centre. क्योंकि वन ऑफ होता है तो हम उसके बाद जो noun यूज करते हैं वो प्लूरल होता है। कैसा होता है noun? प्लूरल। तो सेंटर्स बिल्कुल सही लिखा गया है, वन ऑफ दी, और सुपरलेटिव डिग्री दी गई है। जैसा कि हमें पता है सुपरलेटिव डिग्री के पहले आर्टिकल दा का यूज किया जाता है, तो यहां पर आएगा द मोस्ट, द दा का यूज करेंगे।
Business centre in the country, और कंट्री डेफिनेट प्लेस है तो आर्टिकल द पहले से गिवन है इन दी कंट्री। ये question group 4 assistant grade 3 और स्टेनोग्राफर 28 जुलाई 2028 में आया हुआ है, ठीक है। आ, तो ये क्वेश्चन प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस हैं और इसका सही आंसर होगा ए और द, ए और द, डी वाला आंसर है इसका क्वेश्चन नंबर 6 का, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, doctor says that mine is a hopeless case, mine is a case, he says that I should live in open air. देखिए पढ़िए आराम से इस क्वेश्चन को, समझिए इसमें हम क्या भरें। द डॉक्टर डेफिनेट प्लेस है, डेफिनेट पर्सन है, डेजिग्नेशन है, तो हम द का यूज करते हैं। डॉक्टर है, प्यून है, कलेक्टर है, प्राइम मिनिस्टर है, हम उसके आगे द का यूज करते हैं। तो the doctor says that mine is, ये केस कितने हैं, ये adjective है और ये noun है, ये adjective है और ये noun है, है ना। तो mine is, mine is hopeless case, तो केस काउंटेबल है तो ए लगाएंगे हम पहली बार में। The doctor says that mine is a hopeless case, he says that I should live in, देखिए इन दिया हुआ है और ओपन एयर जो है वो डेफिनेट प्लेस है, खुली जगह में डेफिनेट प्लेस है ओपन एयर। जैसे बोलते हैं ना under tree, under the tree, on the table, in the class, in the class, on the table, under the tree. Definite place के पहले हम आर्टिकल द का यूज करते हैं। दैट्स वाई यहां पर आएगा open the, in the open air, in the, the open air, तो ए और द, इसका आंसर होगा सही सी, सातवें का आएगा C. Breakfast served in college canteen today was not easy, not tasty. देखिए आराम से आप लोग इसको स्टडी कर, रीड करें, रीड करें। ब्रेकफास्ट सब जनरली ब्रेकफास्ट है, लंच है, डिनर है, इनके पहले कोई आर्टिकल का हम यूज नहीं करते हैं। और अगर ब्रेकफास्ट या लंच के साथ में adjective आता है तो हम ए का यूज करते हैं, ए या ए का या एन का, जो भी लेटर स्टार्ट होगा वॉवेल या कॉन्सोनेंट। लेकिन स्पेसिफिक केस में आने पर हम आर्टिकल द का प्रयोग करते हैं। मान लीजिए किसी के सम्मान में भोजन का आयोजन किया गया है या ब्रेकफास्ट का या पार्टी का, तो हम उस केस में आर्टिकल द का प्रयोग कर सकते हैं। जनरली लंच है, डिनर है, ब्रेकफास्ट है, इसके पहले हम किसी भी आर्टिकल का यूज नहीं करते हैं। मतलब द तब आएगा जब वो स्पेसिफिक केस में यूज होगा और ए और एन तब आएगा जब उसके साथ में हम adjective का यूज करेंगे। जैसे ही टुक अ डेलिशियस लंच, कैसा लंच लिया उसने, डेलिशियस लंच लिया। तो यहां पर आएगा the breakfast इसमें आप यूज करोगे द का। द ब्रेकफास्ट सर्व्ड इन, कहां पर किया? कैंटीन में। कहां की canteen? College canteen. Today was not tasty, not tasty, है ना। ये एग्जाम, ये क्वेश्चन भी आया हुआ है भाई 2018 में, ये 2018 का क्वेश्चन है, एग्जाम में आया हुआ है। तो इसका आएगा द, यहां पर भी क्या आएगा? The breakfast served in the college canteen, means college canteen एक डेफिनेट प्लेस है, इन द, इन द क्लास, है ना, तो इन द क्लास है, इन द ऑफिस है, इसी तरह से इसका आंसर आएगा सी, है ना। जैसे अगर मैं बोलता he took a delicious, he took a, he took a delicious lunch, तो ये सही है, यहां पर दा लिखने की जरूरत नहीं है, यहां पर दा लिखने की जरूरत नहीं है। दा हम तब लगाते हैं जब वो स्पेसिफिक केस में यूज किया जाता है, ठीक। तो इसका आंसर आएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हाउ ब्लू स्काई लुक्स, ना, ये क्वेश्चन भी स्टेनोग्राफर 2018 में आया हुआ है, है ना। प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस हैं और आप लोगों को अच्छा लगता है, कुछ लर्निंग स्टेज पर हम लोग आते हैं तो और बहुत सारे वीडियोस मैं आपको दूंगा ऐसे ही। देखिए हाउ ब्लू स्काई लुक्स, तो स्काई कितने हैं दुनिया में जो यूनिक है, स्काई है, है ना, जितने भी आ, जैसे और भी बहुत सारे हैं, पर्वत, पठार, द्वीप, महाद्वीप वगैरह, इनके आगे भी हम आर्टिकल दा का यूज करते हैं। तो ये द स्काई लुक्स, तो यहाँ पर आएगा आर्टिकल दा का यूज करेंगे, हाउ ब्लू। हालांकि एक ग्रामर में एक रूल और है, एक्सक्लामेटरी सेंटेंस के साथ हम आर्टिकल ए और एन का यूज करते हैं जब सामान्य noun आता है, जैसे what a beautiful girl she is, what a beautiful girl she is, तो ए का यूज करेंगे ब्यूटीफुल गर्ल, या what an interesting movie this is, कितनी ही बहुत अच्छी मूवी है, what an interesting movie this is, तो एक्सक्लामेटरी सेंटेंस होता है तो हम लोग ए और एन का प्रयोग करते हैं। लेकिन यहां पर चूंकि ये एक्सक्लामेटरी होने के साथ साथ इसमें स्काई वर्ड का यूज किया गया है, नहीं तो वहां पर ए लगा देते, अगर मान लीजिए कोई वैसा noun होता तो हम ए लगा सकते थे, है ना। तो इसमें क्या आएगा, पहले में हम दा का यूज करेंगे, दूसरे में ए का यूज करेंगे, what a beautiful day this is, है ना। तो इसका आएगा दा और ए, दा और ए, तो ये आ गया इसका नाइन्थ का आंसर आएगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, 100 सेंटीमीटर में एक मीटर, ये मेजरमेंट से रिलेटेड क्वेश्चन है कि 100 सेंटीमीटर में एक मीटर होता है और 1000 मीटर में एक किलोमीटर होता है। तो ठीक है, इसमें डेफिनेटली आप लोगों को बहुत अच्छे से बन जाएगा, ये क्वेश्चन ज़्यादा टफ नहीं है, इसमें दोनों में आपको आर्टिकल ए का यूज़ करना है, लेकिन ये प्रीवियस ईयर में पूछा गया क्वेश्चन है, ठीक। तो 100 सेंटीमीटर में एक अ मीटर और किलोमीटर के आगे भी ए आएगा, तो इसका दोनों का सही आंसर ए है। बहुत ईजी क्वेश्चन था ये तो, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, He looks as lost as, यहाँ पर लॉस्ट एक adjective की तरह यूज किया गया है जिसका मतलब होता है खोया हुआ होना, खोया हुआ। तो he looks है ना, यहाँ पर जो लुक है वो लिंकिंग verb है, आगे डिस्कस करेंगे। He looks as lost as owl, तो इसको ऑल पढ़ा जाता है, मतलब ये वॉवेल साउंड भी वॉवेल है और लेटर भी वॉवेल है। How ever he is honour, ये ऑनर है, एच को जब आ पढ़ा जाता है तो उसके आगे हम एन का यूज करते हैं, एच को आ पढ़ा जाता है तो हम एन का यूज करते हैं टू this profession. तो इन दोनों में जो आएगा आर्टिकल वो आएगा, पहले में एन आएगा और दूसरे में भी हम एन का यूज करेंगे, तो दोनों में एन आएगा, तो आंसर होगा डी। ये क्वेश्चन भी 13 जुलाई 2028 में पूछा गया है, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन हैं सभी, है ना, ठीक। तो नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Social gap between rich and poor is increasing, यानी अमीर और गरीब के बीच का जो गैप है वो बढ़ रहा है, है ना। तो ये क्वेश्चन भी जुलाई 2028 में पूछा गया है। देखिए बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट है ये वाला, थोड़ा डिस्कस करा देता हूं मैं आपको। कई बच्चे सोचते हैं कि आर्टिकल दा लगा देते हैं किसी noun के पहले तो वह प्लूरल हो जाता है। आज के बाद ये क्लियर कर लीजिए कि यदि आप adjective के आगे दा लगाएंगे तो वह प्लूरल बन जाएगा। सिर्फ adjective के आगे दा लगाने से वह प्लूरल होता है, बाकी का adjective का कभी प्लूरल नहीं बनता, क्योंकि adjective का काम होता है noun की क्वालिटी बताना। noun की जो क्वालिटी बताता है वो adjective होता है। तो अब हमने क्या किया, यहाँ पर रिच जो है और पुअर जो है वो प्लूरल बनेंगे, लेकिन हम क्या यूज करेंगे, आर्टिकल तक। तो दा लगा देंगे। जैसे the blind का मतलब होता है अंधे लोग, the rich का मतलब हो गया अमीर लोग, तो ये the strong means हो गया मजबूत लोग, the weak बताता है कमजोर लोगों को ये। तो इसमें क्या साइलेंट है, पीपल। क्या साइलेंट है, पीपल। तो यहां पर ये पीपल को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। That's why दोनों में हम आर्टिकल दा का यूज करेंगे। इससे पहले वाले वीडियो में भी मैंने आर्टिकल के सेंस में इसको बताया था कि यदि हम adjective के पहले दा लगा देंगे तो वह प्लूरल बन जाएगा। कभी भी adjective एस लगाने से या ई एस या आई ई एस लगाने से प्लूरल नहीं बनता है, वह तो हम noun में यूज करते हैं एस या ई एस उसको प्लूरल बनाने के लिए, जबकि adjective को सिर्फ दा लगाकर हम प्लूरल बना सकते हैं। ठीक है, तो इसमें हम दा का यूज करेंगे, इस वाले में भी द आएगा, तो इसका सही आंसर है the, B वाला, बारहवें का बी।
देखिए, dictionary that you want is out of print, it should be ready in a week. ये क्वेश्चन भी 2019 में आया हुआ है मिडिल स्कूल टीचर में। ठीक है, हमने एक बात डिस्कस की थी कि आर्टिकल दा का प्रयोग अपन तभी करेंगे जब सुनने वाले और बोलने वाले दोनों को उस वस्तु के बारे में पता होगा, क्योंकि दा को हम डेफिनेट आर्टिकल कहते हैं और ए और एन को इनडेफिनेट आर्टिकल कहते हैं, और उसका प्रयोग हम ऐसे noun के पहले करते हैं जिसे हम नहीं जानते लेकिन वो सिंगुलर काउंटेबल होता है। ये मैं बात बार बार रिकॉल करता रहूंगा जब तक आपको बन नहीं जाएगा। ठीक, dictionary that you want is out of print, it should be ready in a week. देखो इन अ वीक मतलब एक सप्ताह में लगभग तैयार हो जाएगी। तो वही डिक्शनरी जो तुम चाहते हो, इसका मतलब उसको भी पता है जो तैयार कर रहा है, है ना, तो इसका आर्टिकल आएगा द। ये बहुत अच्छा कंसेप्ट है, आर्टिकल द का यूज करेंगे जो कि डेफिनेट होगा। तो इसका आंसर है ए, थर्टीन का ए। Godavari is one of, ये क्वेश्चन भी 18 फैब 2019 में पूछा गया है। और क्योंकि हमें पता है नदियों के नाम, कोई भी नदी का नाम हो, चाहे नदी छोटी हो चाहे बड़ी हो, रिवर के नाम के साथ हम आर्टिकल दा का प्रयोग करते हैं। द गंगा, द ब्रह्मपुत्री, जो भी है, गोदावरी, तो आर्टिकल दा का प्रयोग हम करेंगे डेफिनेटली। इसके अलावा धर्म ग्रंथ होते हैं, कुरान है, बाइबल है, रिलीजियस स्क्रिप्चर्स हैं, इनके आगे भी हम आर्टिकल दा का प्रयोग करते हैं। या फिर न्यूज़पेपर के नाम हैं, उनके आगे भी हम आर्टिकल दा का प्रयोग करते हैं। इसके अलावा मैगजीन्स हैं, न्यूज़पेपर्स हैं, हमारे वेद हैं, उपनिषद हैं, इनके आगे भी हम आर्टिकल दा का प्रयोग करते हैं। तो ठीक है, आर्टिकल दा लगाएंगे इसमें, क्योंकि नदी का नाम, कोई भी रिवर का नाम आएगा तो हम दा लगाएंगे। अगर यहाँ कोई दूसरी नदी भी होती, इवन नर्मदा होता तब भी हम दा का प्रयोग करते, गंगा होता तब भी दा का। इस वन ऑफ, देखिए वन ऑफ, क्योंकि वन ऑफ के बाद जो adjective आ रहा है उसे हम कहते हैं सुपरलेटिव डिग्री। तो ये सुपरलेटिव डिग्री है, तो इसके आगे हम दा का प्रयोग करेंगे। सुपरलेटिव डिग्री के बाद के पहले आने वाले noun में आर्टिकल दा का प्रयोग हम करते हैं। सुपरलेटिव डिग्री आपको पता होगा, सुपरलेटिव में लार्जेस्ट, स्मॉलेस्ट, बिगेस्ट, EST लगता है या जिसके पहले मोस्ट लगता है, उसे हम कहते हैं सुपरलेटिव डिग्री। डिग्री तीन प्रकार की होती हैं, पॉजिटिव, कंपैरेटिव और सुपरलेटिव। पॉजिटिव डिग्री मतलब इसमें तो तुलना नहीं होती है, कंपैरिजन नहीं होता, लेकिन कंपैरेटिव में कंपैरिजन होता है दो noun प्रोनाउन के बीच में। लेकिन सुपरलेटिव डिग्री में एक की तुलना सबसे की जाती है, वो सबसे बेस्ट होती है और उसका कंपैरिजन नहीं होता है, उसे हम सर्वश्रेष्ठ अवस्था कहते हैं। और इसमें आर्टिकल दा का प्रयोग हमेशा किया जाता है। ठीक, तो largest river in South India, देखिए ये जो साउथ है इसके साथ में इंडिया है, इंडिया कौन सा noun है? प्रॉपर noun है। अगर दिशाओं के नाम होते, ईस्ट है, वेस्ट है, नॉर्थ है, साउथ है, तो हम आर्टिकल दा का प्रयोग कर सकते हैं। लेकिन चूंकि इसमें प्रॉपर noun जुड़ा हुआ है, South India, North India, South Africa, North America etcetera, तो इनमें हम आर्टिकल दा का प्रयोग नहीं करते हैं। ठीक, तो इस, इसको हम ब्लैंक छोड़ देंगे, इसमें कोई आर्टिकल नहीं आएगा। और इसका दो आर्टिकल इसमें भरे, भरे जाएंगे, गोदावरी के पहले दा आएगा और लार्जेस्ट के पहले भी हम दा का प्रयोग करेंगे। तो इसका जो आंसर है वो बी आएगा। ठीक है, आपको अच्छे से समझ में आया होगा I hope, है ना। और हम, और हम अच्छे से प्रयास करेंगे, और भी वीडियोस में लेके आता हूँ, और कोई भी, आ, प्रॉब्लम है, कोई टॉपिक है तो हम डिस्कस करेंगे आगे। चलिए, thank you.